नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आप सबका आपके अपने डिग्निटी के डिजिटरल प्रैटफोर्म पर मैं जलेप सिंग आपका जीके गुरू ठीक है तो स्टार्ट करते हैं आजी क्लास को हम लोग जो है जो टोपिक पढ़ चुके हैं उसमें पहला था रास्तान के स्थ नेक्स्त पिंत्र स्टार्ट करेंगे वह है आपका कौंसा इडीया धारत केoineं ड Left स्वर्म जानरा के लिए तोपिक जो आजका हुगा आपका वह क्या होगा वह होगा डेया होग एयानि कि है भारत के ऑडभीक है हो श्यूत या बाद में हम जो है छोटे मुझे द्वीप वह सार देखेंगे ओके और दिखें सबसे पहले बाद तो what is the mean of island की द्वीप समुख होता क्या है पहले बाद तो द्वीप क्या होता है ठीके धान अना वहद छोटा वह छोटा इस्थलिय शेत्र कौन सा भई वह छोटा इस्थलिय शेत्र जो चारों और से जो चारों और से जल से गिरा हो क्या हो भई चारों और से जल से गिरा हो उससे हम क्या कहते हैं बई ड्वीब कहते हैं क्या बोलते हैं ड्वीब अब दूसरा जो वर्ड आता है वो आता है सर ड्वीब समू कौन सा आता है बई ड्वीब समू अब ड्वीब समू क्या होता है कि सर कई चोटे चोटे द्वीपों का व्रहद शेत्र व्रहद हो या स्रंखला बद्ध हो व्रहद हो या क्या हो भई श्रंखला बद्ध चेन के रूप में हो तो ठीक है तो यह व्रहद या स्रंखला बद्ध जो है शेत्र क्या कलाता है भई यह द्वीप समू कलाता है तो पहला तो एक कॉंसेप्ट क्लियर हो गया कि सर्द्वीप और द्वीप समू में जो है क्या नतरे कई बाप पूछा जा रहा है अजकल एक्जाम्स में भी बहुत ज्यादा सो प्लीज बी कैरफूल ठीक है बई और कुछ किसी का ठीक है अब देखो आगे तो ये दोनों चीजें के डिफ्रेंस हो गई सबके अब यहां पर देखिए अब देखिए अब जो है हम ड्वीपों के आगे को डिफ्रेंस हमने समझ लिया है अब देखो कि द्वीप इंडिया में कहां कहां पर है में के अब इंडिया में कहां कहां पर हमारे आपको पता है कि भारत जो है भारत दक्षिन में तीन और क्या है भई जल्द से घिरा है ठीक है भारत जो है दक्षिन में तीन और क्से घिरा है भई जल्द से घिरा हुआ है है या ना बिल्कुल अब जेसे किसर-जेसे कहां कहां पर वो देख लो किसर सबसे पहला जो भाग है यह कौन सा है किसर यह है आपके दक्षिन पंशिम में तो दक्षिन दक्षिन पूरू में क्या है गाइस बंगाल की खाड़ी है ठीक है तीसरा दक्षिन में क्या है सर हिंद महा सागर क्या दक्षिन में हिंद महा सागर ओके चली बिलकुल तो यहां तक हो गया अब देखो आगे की ओ कि सर यह आपके इंडिया है इस मेप को तोड़ा इदे लेते हैं आप तोड़ा से उस सिंग कर लेते हैं अब देखो द्हान से दिखता सबको शो हो रहा है विजिबल हो रहा है अब देखिए भई यह आपके यहां पर तीन और क्या है सर जल है मैंने कराता ना कित्ती और है सर तीन और जो है जल से घिरा हुआ शेत्र है ओके वई यहां पर क्या है पूरा जली से विद्धुमान है अब देखो द्हान से तो सबसे पहले यह जो भाग है यह यह तो क्या है सर अरब सागर है क्या है यह यह तो है अरब सागर ठीक है इधर क्या है कि सर यह है आपके दब्बे ओफ बंगाल यानि की बंगाल की खाड़ी तो दक्ष्र में क्या है सर यह आपके इंडियन ओशियन यानि की हिंद महासागर ओके तो भारत जो है डक्ष्र में यह तीन जल्य शेत्टों से क्या है वही गिरा हुआ है यानि की यह जो है आपके ट्रेट्रेक है अब यहां पर कुछ आइलेंड्स बनते हैं क्या बनते हैं द्वीब बनते हैं दा सुनना अरब सागर मेसर यहां पर जो द्वीब बनते हैं यह वाले यह द्वीब ठीक है इन्हें कहा जाता है लक्ष द्वीब तो इन्हें कहते हैं लक्ष द्वीब ठीक है यहां पर एक छोटा सा द्वीब है इससे कहा गया है मिनी कोई क्या कहा है वह इसको इससे कहा है हमने मिनी कोई तो लक्ष दीब हो गया एक सेट एक सेट क्या हो गया मिनी कोई हो गया क्लियर वही कोई डाउट यहां पर नहीं ठीक है अब देख़ो आप आगे इधर आजाओ, सर इधर आपके यहाँ पर दीपों की एक पूरी चेन है, क्या है भई, दीपों की एक पूरी शंखला है, ऐसे, और ये जो द्वीप हैं, इन्हें कहा जाता है अंडमान वा निकोबा, क्या कहते हैं भई, अंडमान वा निकोबा, तो, इंडिया में दो तो द्वीप समु हैं, पहला कौन सा लक्षदीप, तो ये लक्षदीप का भाग है, और दूसरा कौन सा है, किसा दूसरा है, अंडमान वा निकोबा, तो ये तो द्वीप है, ये दो जो हैं, ये सर आपके क्या है, यही दो आपके group of island है, ठीक है बई, क्या ही है group of island, the answers को तावला आप note कर लो, ठीक है बई, चलिए, so note का लिया होगा, बिल्कुल, नोटेट गईस, चलिए, अब सलते हैं आगे क्यों, अब मैं सबसे पहले अंडमान निकुबार, जो द्वी पे उनका अपन करते हैं, पोस्ट मार्टम, किसका अंडमान निकुबार, दहां रखो, तो सबसे पहले हम देखते हैं, बंगाल की खारी के दीप समू, तो पहला जो टोपिक है, वो कौन सा है सत, वो है आपका, पंगाल की खारी के दीप समू, तो टीक है, यह आपका फर्स्ट टोपिक, इसका अब ही, बंगाल की खारी के दीप समू, तो टीक है, जाने रखेएगे, ओके, अब मेरी बार समू, यहाँ पर इस्टार लगा लो, वो लिख लो, पहला, कि बंगाल की खारी में, लगभग, तो बहुत है लगभग, ठीक है, पांत सुच्छतीस्ट वीप है, और टोटल छोटे मोटे देवर तो फिर आर्च सु थीस हो आएंगे पान्च सु थीस द्वीप है ठीक है नेक्स्ट इस शेत्र का मुख्य द्वीप समूँ इस शेत्र का मुख्य द्वीप समूँ क्या है वही अंडमानव निकोबार है अग्सट क्या है वही अंडमान वर निकोबार ठीक आइस क्या है यहाँ पर जो मेन है वह कौन सा है इस से जो मेन है वह अंडमान वर निकोबार अन्डमान वर निकोबार अन्डमान वर निकोबार शेत्रफल की द्रस्टी से भारत का भारत का सबसे बड़ा केंद्र साशित प्रदेश भी है क्या है यह जो है एरिया के इसाब से भारत का सबसे बड़ा क्या होगा केंद्र साशित प्रदेश भी है ओके चली और देखिया आगे अन्डमान निकोबार के दक्षिन में कौन सा द्वीप है सर सुमात्रा द्वीप कहां परें सर तो यह है सर इंडोनेशिया दक्षिन में सुमात्रा द्वीप इंडोनेशिया इस्तित है तथा तथा उत्तर में उत्तर में कोको द्वीब कोंसर कोको द्वीब जो है म्याम मार मैं है ठीक है खिलर भई तो यह है आपके द्वीपों के साब से किया है ब्सक्काष दूथा ऑफ इस्तित्र मेंगौश्ड़ाए ट। इस्तित लिएवग्ड़ बाद से दुए खिलिए तो कोईड़्ाए ट। झाली हो गया यहां तक नॉट केल सबने जिया विल कुल, धांस जॉट कुल नॉट करलो, be careful. झाली जॉट केलिए झाली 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 झाल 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 द्धान से जो इसको नोट कर लो ओके फिर हम चलते हैं आगे किसा अंडमान निकोबार जो द्वीप हैं उसमें क्या सिस्टम है वो गईज जी अब द्धान निकोबार पेहिर आज जो पूरी क्लास ले पाएंगे आपने झाल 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 तेख्या बढ़े, बढ़े, परी, सम्धकिन रजेंड वर्क, आप बढ़े अब जो अब टोपीक है वो है अंदमान की को बना है सबसे पहले मैं बात करता हूं अंदमान की इसके वह अंदमान अब जब आप अंदमान की बात करते हो ध्यान रखो सरक इधर जो है इधर एक देश आता है इसको ऐसे बनाए उससे अच्छा है पर इसको कैसे बनाएं यहां कर लेते हैं यहां पर देश आएगा इस देश का नाम है म्यामार को देश का नाम क्या है म्यामार शूरा सबको बिल्कुल अब म्यामार का यहां पर एक द्वीब है छोटा सा इस द्वीब का नाम है कोको द्वीब क्या नाम है इसका इसका नाम है कोको द्वीब ठीक है और कोको जो द्वीब है ये किसका है कि सर ये जो द्वीप है ये म्यामार का है इसका है भई ये ये जो है म्यामार का है ठीक है अब इसके बाद में सर यहां पर एक द्वीप आता है और ये जो द्वीप है ये किसका है सर ये अंडमान का है किसका है ये अंडमान का और इसका नाम है गाईज लेंड फॉल द्वीप इसका इसका नाम है लेंड फॉल द्वीप और लेंड फॉल जो द्वीप है ठीक है ये किसके शेत्र में आता है ये किसके शेत्र में आता है तो द्यान रेको लेंड फॉल जो द्वीप है ये आता है आपके अंडमान यानि कि अंडमान का पहला द्वीप है कौम सा लैंडफॉल द्वीप ओके वई बी केरफूल तो अध्यान से ओके अब देखवागे नीचे यहाँ पर सरक द्वीप है इस द्वीप को कहा जाता है उत्तरी अंडमान क्या कहते हैं भे इसको इसे हम कहते हैं उत्तरी अंडमान क्या नाम दिया इसको उत्तरी अंडमान दे दिया अब इस उत्तरी अंडमान में एक परवत चोटी है कैसर इसमें एक माउंटेन पीक है समझ लो यह जो परवत चोटी है it is the highest mountain peak of अंडमान निकोबार Hall Island group and duty पूरे अंडमान निकोबार जिते भी द्वीप है उन सबकी सबसे उची परवत चोटी है ठीक है और इस परवत चोटी का जो नाम है वो कौन सा है कि सर इसका नाम है Saddle Peak क्या है इसका नाम Saddle Peak Saddle Peak को गद्दीदार चोटी भी कहते हैं क्या कहते हैं इसको इससे जो है गद्दीदार चोटी भी कहते हैं इस परवत चोटी की हाइट 732 मीटर कहते हैं वही 732 मीटर and it is the highest mountain peak of अंडमान निकोबार आइलेंट ठीक है जहां रगना कि सर ये जो परवत चोटी है ये परवत चोटी अंडमान व निकोबार की अंडमान व निकोबार की अंडमान व निकोबार की सर्वोच परवत चोटी है यानि कि सबसे उंची क्या है परवत चोटी किस कि किसर अंडमान और निकोबार की तीक है बई और कौन से अंडमान में है कि सर ये जो है आपके नौर्थ अंडमान में किस में सर ये नौर्थ अंडमान तीक है बई चलो अगे जहां दोग सर आगे यहां पर ऐक बाडा आइलेंड आता है इस बहुती बड़ अईलेंड है और इस आलेंड का नाम में का इस मद्ध्य अंडमान क्या नाम इसका इसका नाम मद्ध्य अंडमान तीक है उद्धान रखो कि सर ये जो द्वीप है ये अन्दमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है क्या है बहिए अन्दमान वर या अन्दमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है किया गयोओमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है गयोज क्यों गॉलियर यहां तक है एने डाउट नई चलो अब इसके आगे इधर आ जाओ ठीक है मैं ये जो चीज यहां बना रहा हूँ न उसको आप इसके नीचे बनाना ठीक है जो मैं अब यहां बनाऊंगा वो आप इसके नीचे बनाईएगा ठीक है बिल्कुल बहुत ध्यान से कि सर यहां पर एक द्वीप है छोटा सा इस द्वीप का नाम है रोस द्वीप क्या नाम बहुत इसका इसका नाम है रोस द्वीप ठीक है ध्यान रखो बहुत इस रोस द्वीप का नाम चेंज हो गया है और इस द्वीप का नया नाम इस द्वीप का नया जो नाम है वो क्या है सर वो है सुबास चंद्र बोस द्वीप दानगना इस द्वीप का नया नाम क्या हो गया है कि सर इस द्वीप का नया नाम हो गया है सुबास चंद्र सुबास चंद्र बोस द्वीप हो गया है पहली बात तो यह ठीक है कभी पूछे कि रोज दीप का है से अंडमान में है ठीक है और उसका नया नाम क्या है सुभाश्चत बोस दीप फिर आजाओ आगे फिर सर यहाँ पर एक बड़ा द्वीप और है ठीक है इस द्वीप का नाम है दक्षनी अंडमान कैसा इसका नाम है दक्षनी अंडमान क्या है भई दक्षनी अंडमान अब सुनो इस पर क्या क्या है कि सर सबसे पहले तो सर इस पर एक जेल बनी उई है क्या वें सर एक जेल जेल बनी है और इस जेल को कहा जाता है सेलूलर जेल क्या है सर सेलूलर जेल और इससे ही आप लोग क्या कहते थे काले पानी की सजा इससे क्या कहा गया है इससे कहा गया है काले पाने की सजा ठीक है भई? क्लियर? कोई सवाल किसी का? क्लियर? क्लियर नोट अब देखो आगे अब देखो यहाँ पर जो है सर इसी जगह पर अंदमान निकोई राज़दानी भी तो है क्या है सर अंदमान निकोबार की राज़दानी है या नहीं है? बिल्कुल और नाम क्या इसका? इसका नाम में पोट ब्लेयर क्या सर यह? यह जो है बोट ब्लेयर क्या सर कहीं पुछे किस दुवीपर है? दक्षिन अंदमान अब यहीं पर जान रखो इसी पर एक एरपोर्ट है क्या है भाई इसी पर एक एरपोर्ट है और इस एरपोर्ट का नाम है वीर सावर कर एरपोर्ट कौन सा है भाई यह जो है यह है आपके वीर सावर कर एरपोर्ट ठीक है क्लियर अब सुझ जान से सर यहां पे एक परवत चोटी है क्या है भी यहां पर यहां पर एक परवत चोटी है इस परवत चोटी का जो नाम है बटावई क्या नाम है सर इसका नाम है माउंट हेरियेट क्या नाम है इसका नाम में Mount Harriet, ओके बहुत important information दे रहा हूं, please be careful जहां से note करिएगा, के नाम इसका बहुत, Mount Harriet, ओध्यान रखो, पुराने 20 रुपे के note के पीछे, इसी का क्या है, चित्र दिया हुआ है, ठीक है, पुराने 20 रुपे के note के पीछे क्या है, इसी का चित्र है, और अब सर इसका नया नाम, क्या है भई, Mount Manipur है, तो इसका नया नाम क्या कर दिया गया है, Mount Manipur कर दिया गया है, ठीक है भई, clear, जी आप, तो इसका नया नाम क्या हो गया है, इसका नया नाम हो गया है, Mount Manipur, ओक्य गाईज, clear? clear? नोट कर लिया, चलिए, बेल्कुल बहुत ध्यान से, हो गया यहां पर, अब आ जाओ, यह सर यहां पर एक दूसरा द्वीप है, ठीक है? कि इसका ने तो है, तो मै काना झ। दूसरा मैं है, बता है, झाल झाल चलिए बई कर दिया नोट अब देखो यहाँ पर देखे आगे तो सर इसका जो नाम है ठीक है इस द्वीब का नाम है कौन सा इस द्वीब को कहा जाता है आपके लिटिल अंडमान क्या कहते हैं बहुँ इसको लिटिल अंडमान कहते है ओके उध्यान रखना कि सर इन दोनों के बीच में एक सीमा है कह भई सीमा और इस सीमा का नाम है डंकन पास के नाम भई डंकन पास कभी पूछे की दख्षनी अंडमान और लिटिल अंडमान के भी सीमा कौन सी है तो वह आपके डंकन पास है और देखो आगे, इस सर एक द्वीप है यहाँ पर, ठीक है, कि सर अब ये बिखरे हुए द्वीप है सारे, ठीक है, अब ये बिखरे हुए है, डोमेन में ने, कि सर इसका नाम है है वलोक द्वीप, कौन सा है, हेव लोक, ठीक है, अब द्वीप, इसका नया नाम, इसका नया नाम, स्वराज्य द्वीप है, कैब इसका नया नाम, स्वराज्य द्वीप है, ओके, फिर देखो आगिया, फिर एक द्वीप हो रहा है, ओके, उसका नाम है नीली द्वीप, ठीक है, अब स्वराज्य द्वीप, इसका जो नया नाम है, वो कैसर, वो है शहीद द्वीप, कौन सभाई, शहीद द्वीप, ठीक है, ध्यान रखेए हो, फिर ध्यान रखो, कि सर, यहां पे एक द्वीप है, उके, इस द्वीप के लिए काफी इंप्रेंट एन्प इया ना, आपके, क्या पर इंप्रेंट है, समझाए रहा हुआ कि क्यों मैंने इसको इतना जूम किया है। ओके धान रको किसर इसका नाम है BARRON DUEB तो अ मैं कर देते हैं. क्या बया इसका नाम है BARRON DUEB और बया ये जो BARRON DUEB है ये क्या है किसर ये भारत का एक मात्र भारत का एक मात्र सक्रिय क्या है बही जुआला मुखी है एक्टिव वोलकेन आप क्या करें लिंक्षी में इसको तो यू केन से एक्टिव वोलकेन ठीक है बही चलिए वेरी गुट ध्यान से विसको नोट करो बहुत ध्यान से बी केरफूल केजर बई चलो अब देखो आगे अब दूसरा एक आइलेंट और देखते हैं कि अब दूसरा एक आइलेंट और देखते हैं ठीक है इसका नाम है नार कोंडम द्वीप कौन सा भई नार कोंडम द्वीप अब यह जो नार कोंडम द्वीप है यह सर भारत का सुशुप्त मतलब इनक्टिव सुशुप्त क्या है जुवाला मुखी है इनक्टिव वलकेन ओफ इंडिया क्या है यह जो है भारत का सुशुप्त जो ला मुखी इससे आप क्या कह सकते हो इसर इनक्टिव वलकेन ठीक है भाई क्या कहेंगे इसको इससे कहेंगे हम इनक्टिव वलकेन ओफ इनक्टिव क्याओ क्या है झाला यह जो है प्या बिंग्टिव और न जो जो दो है झाला, भाला मुखी झाला, क्या मुखी नोटेड सब नोट कर लिया तो यह था आपका कौन सा अंडमान यह अभी तक हमने किवल अंडमान की बात करिए हुआ हमने भी निकोबार को उपन निकोबार का पूरा अलग सीने सब ठीक है यह आपका पूरा क्या है अंडमान है ठीक है तो प्लीज बी केरफूल यह बहुत इंपोर्टेंट है ध्यांस इसे नोट करिएगा अब लिटिल अंडमान के नीचे जो क्या हैगा कि सर इसको तो आप यहां पर देख लो इसको तो रब कर रहा हुँ तो छुटा बनाते हैं इसको इस प्रकार से ठीक है इसका नाम गया कर दिया अपन ने लिटिल अंडमान लिटिल अंडमान झाल झाल ठीक है वई चली ओके और यहाँ पर एक छोटा सा द्वीप है इसका नाम है कोर निकोबार क्या है भे इसका नाम कोर निकोबार है और इनके बीट जो सीमा है यह वाली ठीक है इसका नाम है 10 डिगरी चैनल जो कि हम पहले देख चुके हैं तो वह यह है आपका अंडमाँ ठीक है भाई क्लास अपने करते हैं कल तो गाईस थैंक यू सो मच किप इट अप टेक केर बाबाई अंडमाँ आपका यू सीमा नापका यू सीमादेजर को नापका झाल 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 झाल